अधिकारों की जंग में वे कभी झुके नहीं, हर अन्याय के खिलाफ वो कभी रुके नहीं। ज्ञान की लौ जलाकर दिखा गए, संविधान का दीपक हमको दे गए, धरती पे सितारे बनकर चमक गए, दलितों के मसीहा बनकर उभर गए। संघर्ष की आंधियों में वो अडिग रहे, इस तरह बाबा साहेब अंबेडकर जी हर दिल में बस गए। दोस्तों, राहुल गांधी अचानक दिल्ली से महाराष्ट्र में पहुंचे और बाबा साहेब आंबेडकर जी के विषय में गरजते हुए छा गए, जिसे सुनकर जातिवादियों के होश उड़े। तो जय भीम दोस्तों, आप देख रहे हो the Buddhist Words YouTube channel. तो दोस्तों, हमारी आपसे एक ही विनंती है, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब करो और वीडियो को भी लाइक कर दो और वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो। और हां, अगर आप इस वीडियो को अंत तक नहीं देख सकते तो अभी वीडियो को छोड़ दे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, हाल ही में जब आरक्षण को लेकर पूरे भारत भर में आंदोलन चल रहा था और इसी बीच हमें भारत बंद भी देखने मिला, ऐसे में राहुल गांधी दिल्ली से सीधे मुंबई पहुंचे और बाबा साहेब आंबेडकर जी के विषय में जोरदार भाषण दिया। उन्होंने उनके भाषण में कहा, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का पूरा जीवन जाति व्यवस्था के खिलाफ संघर्ष का प्रतीक है। उन्होंने अपने जीवन में जो सामाजिक भेदभाव झेला, उसने उन्हें जाति प्रथा को खत्म करने और समानता स्थापित करने के लिए प्रेरित किया। बाबा साहेब अंबेडकर जी का मानना था कि जब तक जाति व्यवस्था मौजूद है, तब तक भारत में सच्चा लोकतंत्र स्थापित नहीं हो सकता। उन्होंने जाति का विनाश जैसे ग्रंथों में यह स्पष्ट किया है कि जाति व्यवस्था केवल श्रम का विभाजन नहीं है, बल्कि यह श्रमिकों का एक ऐसा विभाजन है जो असमानता और हीनता पर आधारित है। उनके अनुसार जाति व्यवस्था मनुष्यों को जन्म के आधार पर अलग-अलग श्रेणियों में बांटती है, जो उनके कौशल या योग्यताओं पर नहीं, बल्कि उनके जन्म पर आधारित होती है। बाबा साहेब अंबेडकर जी ने अपने पूरे जीवन में दलितों और पिछड़े वर्गों के अधिकारों की पैरवी की। भारतीय संविधान के प्रारूप समिति के अध्यक्ष के रूप में उन्होंने यह सुनिश्चित किया कि समानता और सामाजिक न्याय के सिद्धांत संविधान में शामिल हों। 1950 में अपनाए गए भारतीय संविधान में जाति के आधार पर भेदभाव को गैर कानूनी घोषित किया गया और सभी नागरिकों को समान अधिकार दिए गए, जो बाबा साहेब अंबेडकर जी के जीवन भर के संघर्ष का परिणाम थे। बाबा साहेब जी ने शिक्षा और आर्थिक सशक्तिकरण को दलितों और पिछड़े वर्गों के उत्थान का मुख्य साधन माना। अंबेडकर का यह मानना था कि जब तक शिक्षा और आर्थिक अवसर उपलब्ध नहीं होंगे, तब तक उत्पीड़ित वर्ग अपने सामाजिक स्थिति से बाहर नहीं निकल पाएंगे।
उनका प्रसिद्ध नारा, शिक्षित बनो, संगठित बनो, संघर्ष करो, इस बात का प्रतीक है कि शिक्षा से ही सामाजिक बदलाव संभव है। बाबा साहेब अंबेडकर जी ने सामाजिक और धार्मिक नींव पर भी जाति प्रथा को चुनौती दी। 1956 में उन्होंने और उनके अनुयायियों ने बौद्ध धर्म को अपनाया। यह हिंदू धर्म में व्याप्त जाति आधारित उत्पीड़न के खिलाफ एक सशक्त बयान था। बौद्ध धर्म अपनाकर बाबा साहेब अंबेडकर जी ने यह संदेश दिया कि जाति प्रथा से मुक्ति पाने के लिए सामाजिक और धार्मिक बदलाव की आवश्यकता है। बाबा साहेब अंबेडकर का सपना केवल जाति भेदभाव को समाप्त करना नहीं था, बल्कि एक ऐसा समाज बनाना था जहां हर व्यक्ति को, चाहे उसकी पृष्ठभूमि कुछ भी हो, अपने जीवन में सफलता पाने का समान अवसर मिल सके। उनके द्वारा किए गए कार्य आज भी भारत और विश्व भर में सामाजिक न्याय और समानता की दिशा में प्रेरणा का स्रोत बने हुए हैं। दोस्तों, आपको राहुल गांधी जी के विचार अगर अच्छे लगे हो तो वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। दोस्तों, वीडियो में आगे जानेंगे बाबा साहेब अंबेडकर जी के हिंदू धर्म के बारे में क्या विचार थे। दोस्तों, बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर जी एक महान विचारक, समाज सुधारक और संविधान निर्माता थे, जिन्होंने भारतीय समाज में जाति व्यवस्था, धर्म और समानता के मुद्दों पर गहन चिंतन किया। उनके विचार और सिद्धांतों ने समाज को नई दिशा दी और विशेष रूप से शोषित, दलित और पिछड़े वर्गों के अधिकारों के लिए प्रेरणा का स्रोत बने। हिंदू धर्म के प्रति उनके विचारों ने सामाजिक सुधारों के प्रति उनके दृष्टिकोण को स्पष्ट किया और उन्होंने अपने जीवन के अंतिम वर्षों में बौद्ध धर्म को स्वीकार कर एक महत्वपूर्ण संदेश दिया। बाबा साहेब अंबेडकर जी का मानना था कि हिंदू धर्म में जाति व्यवस्था एक प्रमुख समस्या है, जो सामाजिक असमानता को बढ़ावा देती है। उन्होंने इस बात को जोर देकर कहा कि हिंदू धर्म की जाति व्यवस्था एक स्थायी सामाजिक ढांचे को बनाती है, जिसमें दलितों और शूद्रों को निम्न स्थान पर रखा गया है। उनके अनुसार यह व्यवस्था न केवल सामाजिक बल्कि आर्थिक और राजनीतिक असमानता को भी जन्म देती है। अंबेडकर जी का तर्क था कि हिंदू धर्म में वर्ण व्यवस्था के आधार पर समाज को चार मुख्य वर्गों में बांटा गया है, जो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र हैं। इस व्यवस्था के कारण समाज में एक कठोर सामाजिक ढांचा बन गया है, जिसमें जाति के आधार पर लोगों के अधिकार और कर्तव्य निर्धारित किए गए हैं। उन्होंने इसे मानवता के खिलाफ माना और इसे समाप्त करने के लिए संघर्ष किया।
अंबेडकर जी ने हिंदू धर्म के ग्रंथों, विशेषकर मनुस्मृति, को दलितों के शोषण का प्रमुख कारण माना। उनका कहना था कि मनुस्मृति जैसे ग्रंथों ने जाति व्यवस्था को धार्मिक और सामाजिक मान्यता दी है, जिससे दलितों को सदियों से अत्याचार और भेदभाव का सामना करना पड़ा है। उन्होंने इसे अस्वीकार करते हुए कहा कि यह ग्रंथ मानवता के विरुद्ध है और इसे नष्ट कर देना चाहिए। बाबा साहेब अंबेडकर जी का मानना था कि धर्म का मुख्य उद्देश्य मानवाधिकारों की रक्षा करना और समाज में समानता की स्थापना करना होना चाहिए। उनके अनुसार हिंदू धर्म में ऐसा नहीं हो पाया है। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि एक ऐसा धर्म जो समाज के एक बड़े हिस्से को उनके बुनियादी अधिकारों से वंचित करता है, उसे मानवता के लिए हानिकारक माना जाना चाहिए। उन्होंने यह भी कहा कि धर्म का उद्देश्य मनुष्य को नैतिक और आध्यात्मिक रूप से उन्नत करना है, लेकिन हिंदू धर्म में जाति व्यवस्था और धार्मिक अंधविश्वासों ने इसे पूरा नहीं किया। उन्होंने कहा कि जब धर्म मानवता के खिलाफ हो जाता है तो उसे छोड़ देना ही बेहतर है। बाबा साहेब अंबेडकर ने 14 अक्टूबर 1956 को नागपुर में अपने लाखों अनुयायियों के साथ बौद्ध धर्म की दीक्षा ली। उनका यह कदम एक महत्वपूर्ण सामाजिक और धार्मिक आंदोलन था। अंबेडकर ने हिंदू धर्म को छोड़ने का कारण स्पष्ट करते हुए कहा कि हिंदू धर्म में उनके और उनके जैसे करोड़ों दलितों के लिए कोई सम्मान और समानता नहीं है। तो दोस्तों, आपके इस विषय पर क्या विचार है, हमें कमेंट करके बताएं। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकॉन प्रेस करें। मिलते हैं किसी और वीडियो में। जय भीम, जय भारत, धन्यवाद।